Welcome to LearnTogether. मैं हूं संजना और हम लोग देखेंगे यहाँ पर एक नई वैकेंसी को। तो जैसे कि आप में से बहुत लोगों को इसका बहुत दिनों से बेसब्री से इंतज़ार था, तो बहुत दिनों से आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि bihar daroga का फॉर्म कब आएगा, Bihar SI का फॉर्म कब आएगा, ऐसा आप लोग बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे। तो आपकी इंतज़ार अब हुई ख़त्म और यहाँ पर आप लोगों का फॉर्म अब आ चुका है। फॉर्म फिलअप करने का जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट आप लोगों का हो जाता है कब से, तो पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस, यानी कि पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस तक आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और फॉर्म जो स्टार्ट होगा वो पाँच दस दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होगा, यानी कि फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट होगा पाँच दस दो हज़ार तेईस, पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस से। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो विज्ञापन संख्या आप लोग देख सकते हैं, विज्ञापन संख्या यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये रहा विज्ञापन संख्या जीरो दो बटा दो हज़ार तेईस विज्ञापन संख्या है। और इसमें बिहार सरकार द्वारा यानी कि गृह विभाग में पुलिस अवर निरीक्षक के पद पर अधिसूचित रिक्तियों की संख्या निम्न प्रकार है। तो यहाँ पर देखेंगे कि जो रिक्तियों की संख्या है, रिक्तियों की संख्या कितना दिया हुआ है, तो बारह सौ पचहत्तर है, यानी एक हज़ार दो सौ पचहत्तर सीटों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। कितना, एक हज़ार दो सौ पचहत्तर सीटों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। वेतन मान जो होगा वो सिक्स लेवल पर होगा। इसके आगे यहाँ पर क्या बोल रहा है, तो यहाँ पर बोल रहा है कि इसके लिए यानी कि इस वैकेंसी के लिए जो है वो प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। प्रतियोगिता परीक्षा इसके लिए आयोजित की जाएगी और इसका विज्ञापन संख्या भी दिया हुआ है। इसके आगे अगर हम लोग देखते हैं तो ऑनलाइन आवेदन भरने की जो प्रक्रिया की तिथि होगी वो पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस से प्रारंभ हो जाएगी। तो ये पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस से लेकर के और पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस तक रहेगा, यानी कि आप लोगों को पूरा एक महीने का समय इसमें मिलने वाला है। फॉर्म आप लोगों का जो है वो ऑनलाइन मोड में भरा जाएगा, ठीक है। और एक अभ्यर्थी मात्र एक ही फॉर्म भर सकते हैं, ये नहीं कि अलग-अलग जगहों से अलग-अलग फॉर्म भरेंगे, तो इस प्रकार का कोई सुविधा नहीं दिया गया है। एक अभ्यर्थी जो है वो एक ही जगह एक ही फॉर्म डाल सकते हैं। इसके आगे ये कुछ चीज़ें दी हुई हैं जिसको आप लोग नोटिफिकेशन में पढ़ लेंगे। नोटिफिकेशन जो है वो टेलीग्राम के लिंक पर डाल दिया जाएगा, तो वहाँ से आप लोग जा करके देख लीजिएगा। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि इसके लिए आवेदन के लिए पात्रता क्या होना चाहिए। तो पात्रता में अगर हम लोग बात करें तो भारत का नागरिक होना अनिवार्य है, ठीक है। महिला पुरुष और यानी कि जो पुरुष है, महिला है या फिर थर्ड जेंडर है, वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। तो पुरुष, महिला या फिर थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं। बस शर्त क्या है कि ये भारत नागरिक यानी कि भारतीय नागरिक होने चाहिए। शैक्षणिक योग्यता की अगर हम लोग बात करते हैं तो शैक्षणिक योग्यता जो है वो किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना चाहिए या फिर उसके समकक्ष कोई और भी डिग्री आप लोगों के पास है तो उससे भी हो जाएगा। और इस डिग्री के लिए यानी कि आप लोगों का जो डिग्री देखा जाएगा वो कब से मान्य होगा, किस डेट से देखा जाएगा, तो एक आठ दो हज़ार तेईस के डेट से देखा जाएगा।
इसके बाद अगर उम्र सीमा की बात यहाँ पर की जाए तो उम्र सीमा में भी यहाँ पर दिया हुआ है कि आपका उम्र जो है तो उम्र का निर्धारण जो किया जाएगा तो वो 1 अगस्त 2023 के अनुसार किया जाएगा। इसके आगे हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो उम्र की अगर बात यहाँ पर की जाए तो आपका जो उम्र होगा वो मैट्रिक के सर्टिफिकेट या फिर कोई और सर्टिफिकेट हो इसके समकक्ष जिस पर आपका जन्म तिथि दिया होगा तो उसके अनुसार आपके उम्र का निर्धारण किया जाएगा। और यहाँ पर बोल रहा है कि जो जनरल कोटि के उम्मीदवार होंगे तो जनरल कोटि जनरल कोटि के लिए जो होंगे तो उनके लिए कम से कम 20 साल का होना अनिवार्य है और अधिकतम 37 वर्ष के पुरुष होंगे और महिला के लिए 20 वर्ष कम से कम होना चाहिए और अधिकतम 40 वर्ष होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग की बात अगर हम लोग करते हैं, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, तो इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें पुरुषों की जो न्यूनतम आयु होगी, पुरुष एवं महिला दोनों के लिए न्यूनतम आयु जो होगी तो वो क्या हो जाएगी, ये 20 वर्ष न्यूनतम होगी और 40 वर्ष जो है ये अधिकतम होगी। पुरुष और महिला दोनों के लिए है कि 20 वर्ष न्यूनतम और 40 वर्ष जो है ये अधिकतम है। ये पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए है। इसके आगे अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर है अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए पुरुष एवं महिला तथा थर्ड जेंडर, अनुसूचित जाति, जनजाति या फिर आप जो थर्ड जेंडर होते हैं उनके लिए तो कम से कम 20 वर्ष होना चाहिए और अधिकतम क्या है 42 वर्ष होना चाहिए। आगे की कहानी को आप लोग यहाँ पर देख लेंगे। इसके आगे यहाँ पर बोल रहा है कि अभ्यर्थियों के जो शरीर का मापदंड होगा तो अभ्यर्थियों के शरीर का मापदंड भी होगा, यानी कि फिजिकल भी इसमें होने वाला है। और इसके बाद हम लोग देखेंगे कि फिजिकल होगा और यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऊंचाई वगैरह दिया हुआ है, तो इन सारे चीज़ों को आप लोग देख लेंगे कि इसमें किसका क्या ऊंचाई दिया हुआ है, सीना कितना होना चाहिए यहाँ पर दिया हुआ है, या फिर वज़न कितना होना चाहिए, तो इन सारी चीज़ों के बारे में भी दिया हुआ है। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि बात क्या आती है कि लिखित परीक्षा की बात आती है। लिखित परीक्षा होगी तो लिखित परीक्षा की अगर हम लोग बात करें तो परीक्षा जो है ये दो चरणों में होगी, एक प्रीलिम्स होगा और दूसरा मेंस होगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि प्रीलिम्स जो परीक्षा होगी तो प्रीलिम्स में में जितने भी लोग क्वालिफाई करेंगे तो उनमें से 20 प्रतिशत यानी 20 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा, यानी कि सीट जितना है उसके 20 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा। कितने अभ्यर्थियों को? तो 20 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा। किसके लिए? तो मेंस के लिए लिया जाएगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ और है कि मार्क्स जो है वो थर्टी परसेंट से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। थर्टी परसेंट से ज़्यादा के 20 गुना अभ्यर्थियों को इसमें क्या किया जाएगा, चयनित किया जाएगा। किसके लिए? तो मेंस के एग्ज़ाम के लिए चयनित किया जाएगा। इसके आगे की अगर कहानी को हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि द्वितीय चरण में क्या होगा, मुख्य परीक्षा होगी, यानी कि मेंस का एग्जाम होगा। और मेंस की परीक्षा में सफल जो भी अभ्यर्थी होंगे तो इसमें जैसे कि प्रीलिम्स में जो भी आ, सफल हुए होंगे तो उनको मेंस देने का मौका दिया जाएगा। और मेंस जो परीक्षा है ये दो पत्र में होगी। मेंस परीक्षा क्या होगा, दो पत्र में होगा। पहला पत्र जो होगा वो हिंदी का होगा, सामान्य हिंदी का होगा पहला पत्र, और ये 200 अंकों का होगा। और इसके साथ में हम लोग देखेंगे 200 अंकों का होगा जिसमें 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें दो घंटे का समय दिया जाएगा। इसमें सिर्फ क्वालिफाई करना होगा, इसका मार्क्स जो है वो उसमें ऐड नहीं होगा, यानी कि जो मेरिट बनेगा उसमें इसका मार्क्स ऐड नहीं होगा। तो इसमें न्यूनतम अर्हता जो है यानी कि आपको थर्टी परसेंट मार्क्स इसमें लाना अनिवार्य है, एकदम कंपलसरी है कि आपको थर्टी परसेंट मार्क्स इसमें लेके आना है। थर्टी परसेंट से अगर कम होगा तो आप लोग डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। आगे देखते हैं अब यहाँ पर हम लोग इसके बाद यानी कि उन लोगों को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। द्वितीय पत्र जो होगा यहाँ पर, यानी कि पहला तो हो जाएगा हिंदी का, और दूसरा जो पत्र होगा तो वो क्या हो जाएगा, सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास होगा, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच से संबंधित होगा। द्वितीय पत्र भी जो होगा ये भी 200 मार्क्स का होगा और इसमें कुल प्रश्नों की संख्या 100 होगी और समय जो है ये दो घंटे का ही समय दिया जाएगा। दोनों चरणों की परीक्षा में निगेटिव मार्किंग रहेगा। दोनों चरणों की परीक्षा में क्या रहेगा, निगेटिव मार्किंग रहेगा और हर पाँच पर एक नंबर काट लिया जाएगा। यानी कि आपका जो निगेटिव मार्किंग होगा वो क्या होगा कि zero point two, zero point two अंक जो है ये काटा जाएगा। यानी कि हर पाँच पर क्या किया जाएगा आप लोगों का, यानी जीरो पॉइंट टू जो है ये मार्क्स आप लोगों के काटे जाएंगे। इसके बाद जैसे कि हम लोग देखेंगे उत्तर प्रति उत्तर पुस्तिका जो होगी ये दो प्रतियों में होगी, जिनमें से एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी। तो ये चीज़ है। और इसके आगे हम लोग देखेंगे कि मुख्य परीक्षा में जो भी रिक्तियां हैं उसके छः गुना अभ्यर्थी जो है वो क्वालिफाई करेंगे। छः गुना अभ्यर्थी जो है वो क्वालिफाई करेंगे और इन्हें फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। इसके आगे हम लोग देखेंगे तो यानी कि ये जो छः गुना अभ्यर्थी होंगे इन्हें ही फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। इसमें फिजिकल भी होना है तो यानी कि तीसरा चरण जो होगा तो वो किसका होगा, वो फिजिकल का होगा। तीसरे चरण में हम लोग देखेंगे तो इसमें यानी कि शारीरिक योग्यता और दक्षता को देखा जाएगा, जैसे कि दौड़ हो गया। फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पर दौड़ के साथ में क्या हो जाएगा कि ऊंची कूद होगा, लंबी कूद होगा। यहाँ पर आप लोग देख लेंगे कि महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए क्या-क्या रखा गया है, कितना रखा गया है। इसके आगे अगर हम लोग देखेंगे तो इसमें गोला फेंकने वाला प्रोसेस भी होगा, यानी कि गोला फेंकना है, कब फेंकना है, कितना फेंकना है, तो इस चीज़ को आप लोग यहाँ पर देख लेंगे। मेधा सूची वगैरह की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये किस रूप में तैयार होगा, तो अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थी जो होंगे, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की मेधा सूची मुख्य लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा क्रमानुसार आरक्षण कोटिवार तैयार की जाएगी। यानी कि आप लोगों को फिजिकल का कोई मार्क्स नहीं मिलने वाला है, फिजिकल में भी आप लोगों को सिर्फ क्वालिफाई करना है। आपका जो मेरिट लिस्ट तैयार होगा वो सिर्फ क्या होगा, मेंस के पेपर से ही होगा।
मेंस का जो सेकंड पेपर होगा उसी से आप लोगों का क्या होगा कि जो मेधा सूची तैयार होगा, मेरिट मेरिट लिस्ट जो बनेगा वो सिर्फ उसी से ही बनेगा। इसके आगे की कहानी को यहाँ पर आप लोग एक एक करके पढ़ लीजिएगा अच्छे से। यहाँ पर अब रिक्तियों को दिया हुआ है कि कहाँ पर जैसे कि कितनी रिक्तियाँ हैं, तो इस चीज़ को भी आप लोग देख लेंगे कि हाँ जैसे कि कोटिवार रिक्तियों को बांटा गया है तो कोटिवार जो रिक्तियाँ हैं वो कितना है, ठीक है। आरक्षण जो है तो ये जैसे कि बिहार के ही नागरिकों को आरक्षण दिया जाएगा जो यहाँ के बिहार के मूल निवासी होंगे। और महिलाओं के लिए क्या प्रावधान है तो इस चीज़ को भी यहाँ पर देख लेंगे। बिहार राज्य के जो स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते या फिर जैसे कि नाती पोते जो हैं तो उन लोगों को भी इसमें आरक्षण होगा, तो उस चीज़ को भी आप लोग यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। आगे की अगर हम लोग बात करते हैं तो कट ऑफ की अगर बात यहाँ पर की जाए तो तो कट ऑफ के संबंध में भी यहाँ पर दिया हुआ है। नियुक्ति प्राधिकार क्या है, चिकित्सीय जांच यानी कि इस चीज़ की, और इसके बाद से आप लोगों का मेडिकल वगैरह भी होगा इसमें, तो मेडिकल को भी देख लेना है। आवेदन की प्रक्रिया जो होगी वो कैसी होगी, ऑनलाइन होगी। और हम लोग जैसे कि देखते हुए हैं कि यहाँ पर यहाँ साइट दे दिया हुआ है, आप लोग यहाँ इस साइट पर जा कर के और वहाँ से अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आगे ये जो भी चीज़ें दी हुई हैं तो इसको एक एक करके आप लोग देख लेंगे। और इसके आगे हम लोग देखते हैं कि जैसे कि पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से आप लोगों को क्या करना पड़ेगा कि जो फॉर्म दिया होगा उसको फिलअप करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। मोबाइल नंबर वगैरह जो है आधार कार्ड से सब लिंक विंक करवा लेना है आप लोगों को, तो ये सारा चीज़ आप लोग ध्यान देखेंगे। और इसमें एक चीज़ और बताया गया है कि अगर अंत में प्रमाण पत्रों से मिलान के समय यदि इनमें से कोई भिन्नता पाई जाती है तो अभी जैसे कि जो अभ्यर्थी होगा उसकी उम्मीदवारी को क्या कर दिया जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पर हो गया है। तो आप लोग इस चीज़ को समझ गए हैं। तो वैकेंसी आ गया है, आप लोग जल्दी से जल्दी क्या कीजिए कि अब जैसे कि अब तो फॉर्म भरने में ज़्यादा समय बचा हुआ नहीं है, तो आप लोग जल्दी से अब अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। वैसे यहाँ पर जनरल नॉलेज के लिए यानी कि जनरल स्टडीज़ जो दिया हुआ है तो वहाँ से अच्छे खासे प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे और LearnTogether पर आप लोगों को वो चीज़ प्रोवाइड किया जाएगा। आप लोग देख रहे हैं जैसे कि लगातार आप लोगों को क्लास दिया जा रहा है और उस क्लास में Bihar SI का भी क्लास है, Bihar SI जो कि बिहार दरोगा है, तो उसका क्लास लगातार आप लोगों को दिया जा रहा है। आप लोग उससे प्रिपरेशन कीजिए और उससे अच्छा फ़ायदा आप लोगों को मिलेगा। तो LearnTogether के साथ में बने रहिए और अपने तैयारी को अच्छे अंजाम तक पहुंचाइए। तो यहाँ पर हम लोग अपने सभी चीज़ों को देख लिए हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा, लाइक शेयर कीजिएगा इसे ताकि ज़्यादा लोगों को पता चल सके इस बारे में। धन्यवाद।